ब्रेजा 2024 यह कार स्पेशली हमार पास आई हुई है for a high-end audio setup इस कार के अंदर हम लोगोंने Audison की top of the line series install करके दी हुई है front में जो हमने लगाई है Audison की वोचे series that is AVK6 यह flagship model आता है Audison का two-way passive setup हमने इसके अंदर किया हुए और रियर में हम लोगोंने लगाई है प्राइमा सीरीज के component इसके अंदर चारो जो components हैं वो हमारे handle करेगा Audison का SR 4.3 यह four channel compact powerful amplifier है जो subwoofer drive हमने किया है that is none other than Audison का APBX10AS यह active subwoofer आता है यह CNG वाली कार है इसके अंदर बड़ी compact हमारे को जगा में subwoofer लगाना था तो इससे अच्छा और इससे powerful subwoofer आपको मिली नहीं सकता है इसको handle करने के लिए एक base knob भी आपको दिया जाता है so that आप अपने accordingly इसकी base को adjust कर सकते हो ऐसे पूरे setup को handle करने के लिए और प्लस यह base model car है इसलिए हमारे को एक अच्छा head unit चाहिए होता है दो ही उसके अंदर हमार options देते है that one is blowpunk second is pioneer sir ने pioneer चूज किया था हमने इसके अंदर latest launch pioneer का double six five zero लगाया यह three pre-outs के साथ आता है that means front, rear and subwoofer equally इसको यह handle कर सकता है प्लस जो एक features जो हमारे को DSP में लगाने के लिए होते हैं वो सब इसके अंदर मिलते हैं यह सब product description थी अभी सबसे important बात है यह सब कुछ को बेचना is a different thing but इस सब को कार में लगाना तभी इस सब की value आपको मिल सकती है हमने इस कार के अंदर two layer damping की हुई है मैं अभी आपको सारी fitment दिखाऊंगा हमने इस कार के अंदर सारी two layer damping कर के दी हुई है 2.2 mm की damping इसके अंदर हम लोगों ने की है प्लस जो हमारे वोचे सीरिस के component है इसको पहले हम लोगों ने एक spacer के थू लगाया है then water guard यह यह यहां पर हमारा crossover है जो आपको देखने के लिए मिलेगा audition का एक एक वायर जो हम लोगों ने इसके अंदर यूज की है प्रॉपर हर एक जगह से आपको जिदर स्लीव होनी चाहिए उदर स्लीव देखने के लिए मिलेगी जिदर आपको जितनी लेंथ स्पीकर वायर की होनी चाहिए उतनी देखने के मिलेगी एसे पूरे सेटप्स के अंदर जो सबसे बड़ी इंपॉर्टन बात जो हमारे को मैटर करती है वो स्पीकर वायर की लेंथ हम लोग कैसे और कितने गेज की वायर डाल रहे है दोनों ही एम्प्लिफायर को चलाने के लिए हम लोगो ने बैटरी से वायर लिए है एक हमारा ओडिसन का फोर चेनल एंड एट सेकिंड वन जो हमने बूट में लगा है वो भी आपको में दिखाऊंगा उसके अंदर इंबिल्ट अप्लिफायर होता है जो प्रॉपर वायरि तो यह फ्यूज के उपर प्रॉब्लम हैगी जैसे हम किसी भी बिजली के काम के अंदर एक MCBR फ्यूज लगाते हैं सेम यह वो ही काम करता है आपकी ना तो बैटरी पर फरक पड़ने वाले ना ही ऐसे हाई-end प्रॉट्स के उपर प्लस यह वायरिंग करने का तरीका आपको एक जस्टिफिकेशन देता है सो डैट आपने जो चीजे इंस्टॉल करी हैं वो किस त्रीके से इंस्टॉल होनी चाहिए रियर में हम लोग चलते हैं आपको सब वूपर की एक फिट्मेंट निखांगो जो मनें इसके अंदर आडिसन का लगा है एपी बी एक्स 10 सी एंजी सब्वूफर हमें मिलनी सकता है यह पूरा डिकी की स्पेस हमारे को मिलती है इसके बाद एक यह ऐसा एक्टिफ सब्वूफर है जो में इसके अंदर लगा सकते हैं और अकेला यह ऐसा सब्वूफर है इसके उपर आप 200 विलो तक का वजन भी रखोगे ने इस बॉक्स पे त वाइल ड्राइविंग किसी भी तरीके से मूव नहीं करेगा और जो सारी वाइरिंग करने का तरीका वह भी आपको दिखेगा हम लोगों ने किस तरीके से यह पर इंस्टॉल करके दिया हुए अगर आपको किसी भी केस में इसको हटाना तो आप यहां से जर्श इसको अग क किसी भी तरीके की जुगाड वाइरिंग आपके इतने महिंगे इतने हाई-end प्रोड़क्स को खराब कर सकती है तो ऐसी इंस्टॉलेशन के लिए हमारे पेज के जुरूर फॉलो करो इस लटीगार अक्सेसरीज प्लस इंस्टाग्राम पर जाके इसकी शॉर्ट वीडियो भी देख सकते हैं थैंक यू सो मुच